क्यासो दिन बल्बान का जन तुर्कियों के इलबारी कभीले में हुआ था और बल्बान के ग्रेंट फादर कभीले के मुख्या थे जब बल्बान बच्चा ही था तब मंगोलों ने बल्बान और उसके परिवार के कई सदस्यों को पकड़ लिया और एक गुलाम के रूप में बेच दिया कई बार ख्रीदे और बीचे जाने के बाद बल्बान को सुल्तान इल्टूत्मिश ने ख्रीद लिया उसकी काबियत की वज़े से उसने बहुत तेजी से तरक्की की और 12.36 तक वो सुल्तान इल्टूत्मिश का परसनल अटेंडेंट बन गया 12.36 में सुल्तान इल्टूत्मिश की मृत्य हो गई जिसके बाद उनकी बेटी रजिया सुल्तान ने अगले चार साल तक शासन किया रजिया सुल्तान की मौत के बाद इलतुटमिश के बेटे बहराम शान ने दो साल तक साशन किया और जिसके बाद इलतुटमिश के पोते महसूर शान ने चार साल तक शासन किया कम अवधी तक राज करने वाले इन सुल्तानों के शासनकाल के दोरान बल्बान एक शक्तिशालिक तुर्किक दर्बारी बन गया बल्बान सुल्तान भेरमशान के अधीन शाही अस्टबल की देखरे करता था और महसूर शाह के अधीन सुल्तान के घर और दर्बार को मैनेज करता था इसके साथ साथ वो हासी और रेवाडी का गवर्नर भी था सुल्तान से अच्छे रिलेशन्शिप बनाए रखने के लिए उसने अपनी बीटी की शादी सुल्तान मसूद शा से कर दी 1246 में जब सुल्तान महसूद शा को राज करते सिफ चार साली होए थे तब कुछ दर्वारियों के साथ उनके मदबेद हो गए और दर्वारियों ने उनकी हत्या करवा दी बल्बान सुल्तान महसूद शा के प्रती अंथ तक वफादार रहा और सुल्तान की हत्या करवाने में उसका कोई भी हाथ नहीं था मस्दूर शाह की मृत्यू के बाद दर्वारियों ने इलतुत्मिश के एक और पोते नसुरुदीन शाह को दिल्ली के तक पे बैठाया जिसमें बल्बान एक एहम भूमी का निवाई थी जिसकी वज़े से सुल्टान नसुरुदीन ने उसे अपना नया वजीर बनाने की इच्छा जताई जिसे सभी दर्वारियों ने मान लिया और इस थरे बल्बान दिल्ली सल्तनत का वजीर बन गया 1249 में उसने सुल्तान के साथ अपने संबंद और मजबूत करने के लिए अपनी बेटी की शादी सुल्तान से करा दी जिसके बाद सुल्तान ने उसे नियाब ए मुमलिकत की उपादी भी दी बल्बान ने अपने परिवार के सर्दस्यों को महतपूर्ण ओफिस और गवर्नियर्शिप भी दिलवाई और अपनी शक्ती को और भड़ाया बल्बान के वजीर बनने से पहले दर्बारी सुल्तान की कोई भी बात नहीं मानते थे उत्तर पशिम भारत को मंगोले ने तबाह कर दिया था गंगा जमना दुआप के मैदानी लाकों में जमिदार टैक्स देना दुदूर सुल्तान की बात तक नहीं मानते थे बल्बान ने वजीर बनने के बाद पूरी सल्तनत में सुल्तान का शासन लागू करना शुरू किया बल्बान ने नई सेनिंग भरती करके सुल्तान की सेना की ताकत और भड़ाई उसने सल्तनत के दुश्मनों के खिलाब हर वर्ष अभियान चलाने का फैसला भी किया सल्टनत के मुख के दुश्मन विद्रोही तुर्गेक सैनापती, मंगोल और स्थानियत जमिदार थे 1246 में बल्बान ने वजीर के रूप में अपना सबसे पहला काम पंजाब के खोकर कभीले और मंगोलों पे हमला करके शुरू किया बल्बान के वाँ पहुचने से पहले ही मंगोलों ने पंजाब को लूट लिया था इसलिए वो बिना किसी लड़ाई के अपनी लूट के साथ अफगानिस्तान वापिस चले गए बल्बान ने खोकरों पे हमला किया और स्वाल्ट रेंज को बुरी तरह तबाव और बरबाद कर दिया अगले साल 1247 में बल्बान ने गंगना जमना दुआप के शेत के जमिदारों के खिलाफ अभियान चलाया शाही सेना स्थानी जमिदारों से लड़ते हुए कारा तक पहुच गई और इस तरह बल्बान ने दिल्ली सल्टनत को थोड़ा मजबूत किया बल्बान का रिष्टदार और नागोर का गवर्नर किश्लू खान बल्बान से नराज था क्योंकि बल्बान ने उसे मुल्तान और सिंद का गवर्नर बनाने से मना कर दिया था शाही घराने का रकरकाव करने वाला इमादुद्दीन रेहान भी बल्बान से नफरत करता था इसलिए 1253 में किशलू खान और इमादुदीन रेहान ने बलवान के खिलाफ एक शर्यंत रचा उन्होंने बलवान के खिलाफ अफ़ाफ लाई और सुल्तान को बलवान के खिलाफ भड़काने लगे उन्होंने बलबान को मारने का प्रयास भी किया लेकिन इसमें वो असफल रहे जब बलबान कोई शर्यंत और उसके प्रती सुल्तान की नराज़की के बारे में पता चला तो उसने तुरंत वजीर के पद से स्थीफा देने की पेशकश की सुल्टान ने उसका इस्तीफा सुईकार कर लिया और उसे हांसी का गवणनर बना दिया रेहान और किश्लू खान ने सोचा था कि इसके बाद बलबान विद्रोज जरूर करेगा लेकिन बल्बान ने विद्रोन नहीं किया और अपनी गवर्नरशिप चलाने में अपना पूरा दियान लगाया इमादुद्दीन रेहान वजीर के रूप में सरकार को सही तरीके से चलाने में विफल रहा जल्दी उसने सुल्टान और अन्य तुर्किक दर्बारियों का विश्वास खो दिया एक वर्ष की बीतर ही दर्बारियों के समर्थन के कारण सुल्टान ने बल्बान को दुबारा वजीर बना दिया बल्बान एक चलाक पॉलिटिशन था और उसने उसके खिलाफ शडियंद करने वाले सबी दर्वारियों को माफ कर दिया लेकिन उसने ये भी सुनिश्चित किया कि वो एक दूसरे से अलग थलग रहें जहां रेहान को उसने बदायू की गवर्नर्शिप दी वहीं किशलु खान को उसने मुलतान का गवर्नर बना दिया यहां किशलु खान को मुलतान की मंगोलों से रक्षा करनी थी दूसरी बार वजीर बनने के बाद बल्बान ने अपनी ताकत को और मजबूत करने के लिए चार रनीती अपनाई पहली नराश तुर्किक दर्बारियों को दूर और मुश्किल प्रांतों की गवरनर्शिप देना इसका फाइदा ये था कि अगर ये दर्बारी अपने प्रांत की रक्षा नहीं कर पाते हैं तो बल्बान को उनको अपने रास्ते से हटाने का मौका मिल जाएगा दूसरा, विद्रोही तुर्किक दरबारियों को जल्द से जल्द हरा कर उनका सर कलंग करके उनकी ताकत को खतम करना तीसरा, स्थानी जमिदारों की ताकत पर अंकुष лगाना चौथा मंगोल सामराज से लगी स्यमा की चौक्यों को मजबूत करके मंगोलों को भारत पे आक्रमण करने से रोकना 1256 में इमादुद्दीन रेहान ने सुल्तान के खिलाब विद्रो कर दिया रेहान को युद्ध के मैदान में हरा के बलबान ने उसको मार डाला इसके बाद तुर्किक दरबारी कुतलुक खान ने विद्रो कर दिया बलबान ने अपनी सैना के साथ उस पे हमला किया लेकिन सुतलुक खान सिर्मुल हिल्स में बसे संतागड राज़ में भाग गया संतागड के राजा रणपाल ने उसे आश्रे दिया पल्बान ने संतागड़ पे हमला किया लेकिन संतागड़ पे कबजा करने में वो असफल रहा इसलिए उसने संतागड़ के आसपास के इलाकों को तबाह कर दिया सुल्तान नसरुदीन का भाई जलालुदीन खुद सुल्तान बनना चाहता था लेकिन जब वो तक्त पाने में आसफल रहा तो वो अफगानिस्तान भाग गया और मंगोलों से साहता मांगी 1255 तक जलाल उदीन मंगोलों का समर्थन पाने में विफल रहा इसलिए वो भारत वापिस आ गया और अपने भाई और सुल्तान नसरुदीन से माफी मांगी सुल्तान ने भी उसे माफ कर दिया इसके पाद बल्बान ने सुल्तान को सला दी कि वे जलाल उदीन को लाहोर की गवर्वनर्शिप दे दे क्योंकि वे मंगोल और दिल्ली सल्तनत के बीच में एक बफर के रूप में काम आएगा मंगोलों से लडने के लिए बल्बान के पास ज़्यादा संसादन नहीं थे इसलिए उसने मंगोलों के खिलाव डिफेंसिव होने का फैसला किया उसने दिल्ली की सुरक्षा और मजबूत करने के लिए किलो और दिवारों की मरमत करवाई 1257 में मंगोलों ने मुलतान पे हमला किया बलबान के चचेरे भाई और मुलतान के गवर्नर किशलू खान ने विद्रो कर मंगोल की सेना में शामिल हो गया किशलू खान और मंगोलों ने दिल्ली पर साथ मिलके हमला करने का फैसला किया लेकिन बल्बान को इस समझोते के अबारे में पता चल गया उसने मंगोलों के साथ राजनेतिक संबन स्थापित किये और मंगोलों के अमबैजडर को दिल्ली आने के लिए आमंतरित किया 1258 में मंगोलों के अमबैजडर ने दिल्ली का दौरा किया बल्बान ने मंगोलों के अमबैजडर को दिल्ली सल्तनत की विशाल सेना दिखाई जिसे देखकर अमबैजडर इतना प्रभावित हुआ कि बल्बान के जीवित रहते हुए मंगोलों ने कभी भी दिल्ली पे हमला नहीं किया लेकिन अफगानिस्तान में मंगौलों की उपस्तिती के कारण बल्बान, मुल्तान और लाहूर को दिल्ली सल्टनत के प्रभावी निरंतर्ण में लाने में असफल रहा शक्तिशाली राजपूत राजज अभी भी मद्ध भारत के महत्पून शेरों पर राज़ करते थे बल्बान से पहले दिल्ली के सुल्तान, कुतुबदीन, एबग और इतुत्मिष ने पहले भी किलिंजर और रंधंपोर जैसे किलों पे कबज़ा किया था लेकिन राजपूतों ने उन्हें बार बार किला चोड़ने पे मजबूर कर दिया था वजीर के रूप में बल्बान ने भी इन शेहरों को जीतने का बार बार प्रयास किया 1249 में बल्बान ने कलिंजर पे हमला किया, लेकिन कलिंजर पे कबज़ा करने में वो असफल रहा 1251 में बल्बान ने क्वालियर को जीतने का प्रयास किया लेकिन उसे भी जीतने में वो असफल रहा 1248 और 1259 के बीच रन्थंबूर को जीतने के बल्बान ने तीन प्रयास किये लेकिन वो उन तीनों में असफल रहा दिल्ली के दश्ण पश्षिण में रहने वाले शक्तिशाली मिवाती लोग भी निडर होते जा रहे थे वो ना केवल दिल्ली के आसपास बलकि दिल्ली शेहर के अंदर भी छापा मार हमला करते थे 1259 में बलबान ने मिवातियों के खिलाफ अपना अभ्यान शुरू किया उसने मिवातियों के खिलाफ कई लड़ाया लड़ी लेकिन उन्हें को चलने में वो असफल रहा उसने फिर मिवातियों का नर्संगार करना शुरू किया लेकिन सुल्तान के आगरे पर उसने नर्संगार बंद कर दिया इसके बाद कई सालों तक मिवाती दिल्ली के लोगों को लूटते रहे 1266 में सुल्तान नसुरुदीन महमूत की मृत्यों हो गई वह नी संतान था इसलिए उसने बल्बान को अपना उत्रिदिकारी बनाया था और इस तरह बल्बान 1266 में दिल्ली का सुल्तान बन गया बल्बान ने वजीर के रूप में सल्तनत की अधिकान समस्याओं पे नियंद्रन रखा था उसने खजाना खाली होने के बापचूद विद्रोही तुर्किक दर्बारियों, राजपूत राजाओं और मंगोलों से दिल्ली सल्तनत को बचाया था लेकिन जैसे ही वो सुल्तान बन गया उसने इन समस्याओं को खतम करने का फैसला किया अपनी सरकार और सेना का पुनरगटन और सुधार के बाद बल्बान अपने विद्रोहीों को कुचलने के लिए तैयार था उसका पहला निशाना दिल्ली के आसपास बसे मेवाती लोग थे जिनने वे वजीर के रूप में कुचलने में नाकाम रहा था उसने हजारों मेवाती लोगों को मार डाला, महिलाओ को गुलाम बनाया और उनके घरों को जला दिया उसने गुपाल गिर में एक किला बनवाया, उसनी दिल्ली के आसपास के जंगलों को भी साफ करवाया और अपनी सेना की आवजाई के लिए सड़कों का निर्माण भी करवाया उसने मेवातियों के जमीनों को जब्द कर लिया और तुर्किक सेनेकों के बीच में उसे बाठ दिया एक वर्ष के बीतरी, बलबान ने मेवातियों की ताकत को पूरी तरह कुचल दिया और दिल्ली को फिर से सुरक्षित किया इसके बलबान ने अपना दियान दौआप और अवद की जमिदार की और लगाया क्योंकि ये लोग ना ही जुल्तान के आदेशों को मानते थे और ना ही कोई टेक्स देते थे बलबार ने जमिदारों की ताकत को कुचलने का मन बना लिया था उसने अपनी सेना को हमला करने का हदेश दिया और अधिकांश विद्रोही जमिदारों को मरवा दिया जब वो विद्रोही जमिदारों को खतम कर रहा था तब उसे खबर मिली कि बंदेल खंड में विद्रोह हो गया है उसने अपनी सैना को बंदेल खंड बेजा और विद्रोह को खतम कर दिया इसके बाद उसने अपनी सेना को सौल्टरिंट भेजा और खोकर कभी लेके एक और विद्रोग को कुचल दिया अफगानिस्तान में मंगोलों की उपस्तिती दिल्ली सल्टनत के लिए एक खत्रा बनी हुई थी इसे निपटने के लिए बलबान ने अफगानिस्तान से लगे प्रांतों के गवर्नरों को मंगोलों के खिलाफ एक दूसरे की मदद करने को कहा था लेकिन ये गवर्नर एक दूसरे के साथ तालमेल करने की जगा आपस में जगडते रहते थे वह लगतार एक दूसरे की तैयारियों में खामिया निकालते रहते थे बल्बान ने मंगोलों से हारने वाले गवर्नरों को या तो बर्खास्त कर दिया या मार डाला दीरे दीरे काबिल तुर्किक दर्वारियों का एक नया वर्ग पुराने लेकिन शक्तिशालिक तर्किक दर्वारियों की जगे लेने लगा नए तुर्किक दर्वारी बल्बान की प्रती अधिक वफादार थे इन नए तुर्किक दरबारियों में से एक जलालोद्दीन खिलजी भी था जो बाद में सुल्तान बना 1279 में सुल्तान बलबान बिमार पड़ गए और अपने बिस्तर तक सीमित रहने लगे इसका फाइदा उठाते हुए मंगोलो ने पंजाब पे एक बड़ा हमला किया बलबान के बेटे राचकुमर मेंबूद ने उनका मुकाबला करने के लिए शाही सेनक की कमान समाली और मंगोलो को पीछे हटने पे मजबूर कर दिया मंगोलो के हमले का फाइदा उठाते हुए बलबान के सबसे बरोसे मंद अधिकारी और बंगाल के गवरनर तुग्रिल खान ने अपने आपको स्वतंतर गोशित कर दिया बल्बान ने अवत के गवर्नर आमीन खान को बंगाल को फिर से जीतने और तुग्रिल खान को मारने के लिए भेजा यूद के मैदान में तुग्रिल खान ने आमीन खान को हरा दिया बल्बान ने अपनी हार के लिए आमीन खान को मरवा डाला इसके बाद सुल्तान ने तिर्मती खान को भेजा लेकिन वे भी तुग्रिल खान से हार गया तुग्रिल खान को हराने में असफल रहने पर सुल्तान ने तिर्मती खान को भी मरवा दिया सुल्तान बल्बान ने अपने खराब सौर्थ के बाबजूद तीसरे अभियान को खुद लीड किया उसने एक विशाल सेना खड़ी की और बंगाल पे हमला किया तुगरिल खान बंगाल से भाग गया क्योंकि वो इतनी बड़ी सेना से नहीं लड़ना चाता था तुगरिल खान उड़ी सा भाग गया लेकिन शाही सेना ने उसे पकड़ लिया और उसे मार डाला सुल्तान बल्बान ने तुगरिल के परिवार के सदस्यों उसके दोस्तों और उसके समर्थकों को कई दिन तक टॉर्चर करने के बाद मार डाला इसके बाद बलबान ने अपने दूसरे बेटे बुगरा खान को बंगाल का गवर्नर निउक्त किया बंगाल से जाने से पहले बलबान ने उसे चितावनी दी कि अगर उसने भी कभी सुल्तान के खिलाब विद्रो किया तो उसके साथ भी ऐसा ही विवार होगा बुग्रा खान बंगाल में हुए नरसंगार से इतना बहबीत हो गया था कि उसने दिल्ली की राजनीती से दूर रहने का फैसला किया और बलबान की मृत्यों के बाद सुल्तान बनने से इंकार कर दिया बलबान ने 30,000 गोड़ी सवर सेनिकों के एक विशेश बल को बहुत कम समय में मंगोलों के खिलाफ तैनात करने के लिए बनाया लेकिन सुल्तान बलबान मंगोलों के खिलाफ हमेशा डिफेंसिवी रहे और उन्होंने मंगोलों को पंजाब से पूरी तरह हटाने के लिए कोई सक्रिय कदम नहीं उठाया इसके मापजूद बलबान ने लाहोर, मुल्तान और उन्च पे अपना नियंतरन बनाये रखा इस युद में हार गए और युद के मैदान में ही मारे गए इसके बाद मंगोलों ने दीपलपूर और लाहोर शहर को तबाह कर दिया इसके बाद राजकुमर महमूद के जवान बेटे काई खुसरों ने शाही सेना की कमान समाली और पंजाब की ओर कूच किया लेकिन शाही सेना के आने से पहले ही मंगोल अफगानिस्तान वापिस चले गए शाही सेनिकों के समय पे आनी की वज़े से मंगोल सेना बुलतान और उन्च को नहीं लूट पाई राजकुमार महमूद जो 1285 में मंगोलों के खिलाफ लडाई में मारे गए थे वो सुल्तान बलवान के उत्रिदकारी और सबसे पसंदिदा बेटे थे राजकुमार महमूद की मौत के कारण सुल्तान बलवान बहुत दुखी रहने लगे और एक वर्ष की बीतर ही 1287 में 80 वर्ष की आयू में उनकी मृत्य हो गई बलवान ने अपने पोते राजकुमार महमूद के बेटे काई खुसरों को अपना उत्रिदकारी चुना था लेकिन उनकी मृत्यू के बाद दर्बारियों ने बलवान के एक और पोते कैकाबाद को सुल्तान बना दिया कैकाबाद बहुत ही कमजोश आसक था जिसे तीन साल के अंदर 1290 में उसके एक शक्तिशाली दर्बारी जलाल उदीन खिलजी ने गद्दी से हटा दिया और इस तरह गुलाव वंश का अंध हो गया अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक बटन दबाएं धन्यवाद